नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका वीडियो गुरु पे। आज आपके सामने वीडियो गुरु में बात करेंगे ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम यानी बायो की। तो ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम में आपको पता है कि जो मानव पाचन तंत्र है वो मुंह से शुरू होकर, यानी पाचन तंत्र की क्रिया हमारे माउथ से शुरू हो जाता है और फिर इस फूड पाइप के जरिए जो आप देख रहे हैं इमेज में, फूड पाइप से होते हुए पहुंचता है स्टमक में, जहां पर भोजन चार से पांच घंटे तक रहता है। और जो ये यहां पे रेनिन, पेप्सिन, एचसीएल मिलकर भोजन को पचाने का काम करना शुरू कर देता है। और फिर यहां से होते हुए ड्यूडेनम में पहुंचता है, ड्यूडेनम यानी पक्वाशय से कहते हैं, से होते हुए फाइनली कहां पचेगा, ये जो आप देख रहे हैं स्मॉल इंटेस्टाइन में पचता है और फिर लार्ज इंटेस्टाइन से होते हुए ये बाहर निकल जाता है। यानी पाचन की क्रिया कहां से शुरू होती है, मुंह से, फाइनली कहां पचता है, स्मॉल इंटेस्टाइन में, और लार्ज इंटेस्टाइन से होते हुए एनस के जरिए ये बाहर निकल जाता है। तो आज इस लेक्चर में बात करेंगे कि पाचन तंत्र में the main organs participating in the digestion system, पाचन तंत्र में भाग लेने वाले मुख्य अंग कौन कौन सा बॉडी का तंत्र हमारा भाग लेता है, पार्टिसिपेट करता है। सबसे पहले बात करें लीवर की। This is the largest gland of the human body, यह मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। एकदम हीट क्वेश्चन है ये। मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि क्या होगा? This is the largest gland of the human body, मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि। और वेट की बात करें, भार की बात करें, वजन की बात करें, its weight is approximately one and half into two K G, इसका भार लगभग डेढ़ से दो किलोग्राम तक होता है। एक चीज आपको पता होगा sir, bile juice, gall bladder, पित्ताशय, लेकिन पीत का निर्माण केवल और केवल भैया लीवर ही करता है। Bile is produce through liver only, पीत का निर्माण केवल यकृत द्वारा ही होता है। पीत का निर्माण कौन करेगा? केवल यकृत के द्वारा ही होगा। ठीक है, अरे बात समझ में आगे देखिए। तो पीत का काम क्या है? The bile accelerate the reactions of enzymes present in the intestine. यह पीत आंत में मौजूद एंजाइम की क्रिया को तीव्र कर देता है। क्यों? क्योंकि पीत होता है कैसा? ये अल्कलाइन लिक्विड होगा, यानी ये क्षारीय होता है, ये क्षारीय होता है और भोजन को क्या करेगा? क्षारीय बताएगा।
Liver converts excess of amino acid into ammonia by deamination. यकृत न्यूनीकरण क्रिया द्वारा अधिकाधिक अमीनो अम्ल को अमोनिया में परिवर्तित करता है, अमोनिया में परिवर्तित करेगा, जो यूरिया के जरिए बाहर निकलेगा, है ना। देखिए वही कहें कि this ammonia are further converted into urea by ornithine cycle. इस अमोनिया को आगे ऑर्निथिन चक्र द्वारा यूरिया में परिवर्तित किया जाता है और urea comes out from body through kidney. यही यूरिया वृक्क द्वारा शरीर से बाहर निकलता है, किडनी के द्वारा बाहर निकलता है। ठीक है, अरे बात समझ में। अब सोचिए, कभी-कभी हम लोग सोचते हैं कि दो दिन तक फास्टिंग में है, तीन दिन तक फास्टिंग में जरूर भगवान का कुछ चमत्कार है, इसलिए वो उपवास कर लेता है। सर ऐसा कुछ नहीं है। हमारे बॉडी में पहले से कुछ ग्लूकोज है जमा बॉडी में, वो क्या करता है पता है लीवर, कि अगर आप कुछ नहीं खाओगे तो पहले से जमा जो ग्लू प्रोटीन है उस प्रोटीन को ग्लूकोज में कन्वर्ट करेगा और कार्बोहाइड्रेट की कमी महसूस नहीं होने देगा। यानी liver convert some quantity of protein into glucose during deficiency of carbohydrate. यकृत कार्बोहाइड्रेट की कमी के दौरान कुछ मात्रा में प्रोटीन को ग्लूकोज में परिवर्तित करता है। तभी हमें लगता है अरे हमें तो एनर्जी मिल गई अभी, हम तो दो दिन तक नहीं खाते हैं फिर भी रह जाते हैं। सर ऐसा नहीं है, वो बाद में पता चलता है कि आपकी जो प्रोटीन लेवल कम हो गई है। क्लियर है यहां तक? अब देखिए, जैसे ही बॉडी के बाहर अगर हम कटते हैं ब्लड निकलना शुरू हो जाता है, ये तो ये दो से पांच मिनट में जम जाता है। Reason behind the production of fibrinogen protein takes place by liver which helps in clotting of blood. Fibrinogen protein का उत्पादन कहां होगा? लीवर में होगा, यकृत में होगा, जो रक्त के थक्का बनने में मदद करता है, क्लॉटिंग में मदद करता है। याद रहे, क्लॉटिंग किसके जरिए होगा? फाइब्रिनोजन प्रोटीन के जरिए होगा, जिसका निर्माण लीवर में होता है और साथ में विटामिन के मदद करता है। ठीक है, लेकिन अब सोच रहे होंगे सर बॉडी के अंदर ब्लड क्यों नहीं जमता यार, ऐसा क्या है, बाहर जैसे निकला दो चार मिनट में जम गया। उसकी भी यानी देखो ऊपर का जो बनावट है, ऊपर की संरचना है, ऊपर वाले ने उसमें भी कुछ ना कुछ कर रखा है। The production of heparin protein, heparin नामक प्रोटीन पाया जाता है लीवर में। <clears throat> क्यों? ताकि शरीर के अंदर रक्त को जमने से रोकता है।
ताकि शरीर को जमने से रोकता है। The dead RBC is destroyed by the liver only. मृत आरबीसी केवल यकृत द्वारा नष्ट किया जाता है, यही होगा नष्ट, लेकिन फाइनली जाकर कहां जाएगा? स्प्लीन में। तो spleen is known as graveyard of the RBC. कब्रगाह किसे कहेंगे? स्प्लीन को कहेंगे, प्लीहा को कहेंगे। अब देखो <clears throat> ये क्या करता है, लीवर का काम क्या है? The liver reserve some quantity of iron, copper and vitamin. यकृत थोड़ी मात्रा में लौह, तांबा और विटामिन को संचित रखता है। क्यों? क्यों ऐसा जमा करता है, वो रख लेता है? सर आप सोचिए ना, नहीं खाते दो दिन से तभी तो, अगर जमा नहीं रखेगा तो प्रोटीन को कैसे तोड़ेगा ग्लूकोज में? तो जो हमारा बॉडी टेम्परेचर है ना, 37 degree Celsius, it helps in regulating the body temperature. शरीर के तापमान को विनियमित करने में मदद करता है, हमेशा बना के रखता है। ठीक है, आगे देखिए, ये एक बड़ा मजेदार चीज है। जब कोई मर जाता है या कोई ना कोई अगर मारा होगा जहर देकर, तो पूछते हैं डॉक्टर साहब इसकी मृत्यु कैसे हुई? I can't say, कह नहीं सकते हैं जब तक हम पोस्टमार्टम रिपोर्ट ना दें। तो पोस्टमार्टम यानी करता क्या है वो? सर वो लीवर को चीर फाड़ करता है और लीवर में ही देखता है कि बंदे की मृत्यु कैसे हुई है, क्या इसे पॉइजन दिया गया, क्या ये ज्यादा शराब पिया है या उस शराब में पॉइजन था। यानी liver is an important clue in investigating a person's death that has been due to poison in food. भोजन में जहर देकर मारे गए व्यक्ति की मृत्यु के कारणों की जांच में यकृत लीवर एक महत्वपूर्ण सुराग होता है। ठीक है, अब आ जाइए गॉल ब्लैडर यानी पित्ताशय। ये किससे जुड़ा होता है? लीवर से जुड़ा होगा। और काम क्या इसका है कि जैसे ही लीवर से बाइल जूस आता है और ये जमा रखता है अपने आप में भैया, बस इसका काम क्या है? स्टोरेज करना, जमा रखना। जब जरूरत रहेगा हम बाइल को निकालेंगे, बाइल जूस को निकालेंगे। Gall bladder is a pear shaped sac. पित्ताशय नाशपाती के आकार की एक थैली है। देखिए नाशपाती के आकार की थैली है, है ना, दिख रहा है ना नाशपाती की जैसा, जिसमें यकृत से निकलने वाला पित्त संग्रहित होता है। यानी यकृत से निकला और देखिए जमा हो गया, स्टोर हो गया। ठीक है, यानी पित्ताशय नाशपाती के आकार की एक थैली होती है जिसमें यकृत से निकलने वाला पित्त संग्रहित होता है, जमा होता है। आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे जो पित्त है, बाइल जूस है, कहां बनेगा? लीवर में। कहां जमा होगा? पित्ताशय में।
Bile is yellowish green coloured alkaline liquid. पीत पीला हरा रंगीन क्षारीय द्रव्य है, जिसका पीएच वैल्यू क्या होगा? 7.7। तो हमेशा याद रखिएगा कि पीएच वैल्यू जैसे ही ग्रेटर देन 7 होगा क्या होगा? बेस अल्कलाइन, लेस देन 7 होगा क्या होगा? एसिड इक्वल टू होगा क्या होगा? ये न्यूट्रल होगा, उदासीन हो जाएगा। ठीक है, देखिए अब आप बात करें हम अग्नाशय, पैनक्रियाज। बहुत इंपॉर्टेंट भूमिका इसकी भी है पैनक्रियाज की। पैनक्रियाज का काम क्या है? सबसे पहले बात करें पैनक्रियाज की तो सर ये दोनों तरीके से काम करता है, एक्सोक्राइन ग्लैंड और एंडोक्राइन ग्लैंड। एकमात्र ऐसा बॉडी पार्ट जो दोनों भूमिका निभाता है, कौन? एक्सोक्राइन और endocrine. This is the second largest gland of the human body. पहला लीवर, यानी कह सकते हैं लीवर इज द फर्स्ट या liver is the largest gland of the human body, then pancreas is the second largest gland of the human body, या मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि है। It acts as simultaneously endocrine and exocrine type of gland. यह एक साथ अंतःस्रावी यानी नलिका विहीन और बहिस्रावी नलिका युक्त प्रकार के ग्रंथि के रूप में कार्य करता है। नलिका विहीन यानी शरीर के अंदर काम करेगा, नलिका युक्त यानी बाहर निकलेगा। ठीक है, आगे देखिए, Pancreatic juice is known as complete digestive juice. Pancreas से निकलने वाले जो एंजाइम हैं उसे हम पूर्ण पाचक रस कहते हैं, कंप्लीट जूस कहते हैं। क्यों? जितने प्रकार के फूड में पाए जाते हैं कार्बोहाइड्रेट, फैट्स, प्रोटीन, सबको यह पचा डालता है। तो क्वेश्चन आएगा कि कंप्लीट जूस, डाइजेस्टिव जूस किसे कहेंगे? पेनक्रियाटिक जूस को। ठीक है, तो अग्नाई, अग्नाशयी रस को पूर्ण पाचक रस के रूप में जाना जाता है क्योंकि इसमें वो एंजाइम होते हैं जो सभी तीन प्रकार के खाद्य पदार्थ यानी कार्बोहाइड्रेट, वसा और प्रोटीन को पचाने में सक्षम है। इसका भी क्या होगा? Pancreatic juice is also alkaline liquid. जो पेनक्रियाज से निकलने वाले जो लिक्विड हैं, द्रव्य हैं, वो भी क्षारीय होंगे, जिसका पीएच मान 7.5 से लेकर 8.5 होता है। लेकिन पेनक्रियाज की जो सबसे बड़ी भूमिका है ये है, देखिए लैंगरहैंस की दीपिका। सर ये क्या है? This is a part of the pancreas. यह अग्नाशय का ही एक भाग है जिसे लैंगरहैंस साहब द्वारा खोजा गया था, और इसी में अल्फा सेल, बीटा सेल और गामा सेल है।
और इसी बीटा सेल से इंसुलिन निकलता है, इसी बीटा सेल से इंसुलिन निकलता है। देखिए इंसुलिन की बात करते हैं अब। ये इंसुलिन है, इंसुलिन की कमी से क्या होता है आपको पता है? इंसुलिन की कमी से डायबिटीज होगा। इंसुलिन क्या है? एक हार्मोन है, यानी insulin is secreted by beta cell of pancreas. Insulin अग्नाशय के बीटा कोशिका द्वारा स्रावित किया जाता है। याद रहे जब क्वेश्चन रहेगा इंसुलिन कहां बनता है, इंसुलिन बनेगा अग्नाशय में, पेनक्रियाज में। लेकिन अगर डीप क्वेश्चन गया तो पेनक्रियाज के बीटा कोशिका में, ठीक है। Insulin is a type of hormone, insulin एक प्रकार का हार्मोन है। कभी-कभी आप देखे होंगे इंसुलिन की खोज किसने की, क्वेश्चन आता है। देखिए insulin was discovered by Banting and Best in the year 1921। Insulin की खोज 1921 ईस्वी में बैंटिंग एवं बेस्ट द्वारा की गई थी। इंसुलिन एक हार्मोन है, ये पेनक्रियाज के बीटा सेल से निकलेगा। सब सर अपने आप में क्वेश्चन है। इसकी खोज 1921 में की गई थी, किसके द्वारा? बैंटिंग एवं बेस्ट के द्वारा की गई थी, ठीक है। देखिए जो मुख्य काम क्या है इसका, <coughs> it controls the process of making glycogen from glucose. यह ग्लूकोज से ग्लाइकोजन बनाने की क्रिया को नियंत्रित करता है। अगर यह नियंत्रित नहीं करेगा, ग्लूकोज की मात्रा बढ़ेगी, ग्लूकोज की मात्रा बढ़ेगी, देन जैसे बढ़ेगा क्या होगा, डायबिटीज हो जाएगा। यानी ग्लूकोज से ग्लाइकोजन बनाने की प्रक्रिया को यह कंट्रोल करता है। यानी diabetes is caused due to deficiency of insulin, insulin की कमी के कारण मधुमेह रोग होता है। तो इस चैप्टर के जरिए हम लोगों ने देखा कि पाचन तंत्र में कौन-कौन सी भूमिका बॉडी का पार्ट निभाता है, लीवर, गॉल ब्लैडर, पेनक्रियाज। फिर पेनक्रियाज का फंक्शन देखा हमने, गॉल ब्लैडर का फंक्शन देखा, लीवर का फंक्शन देखा। यानी इस चैप्टर से जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो कंप्लीट हो गया आपका, ठीक है। कंप्लीट इन द सेंस कि जब आप एग्जाम हॉल में जाएंगे तो इस कॉन्सेप्ट के साथ जाएंगे ताकि एग्जाम में क्वेश्चन आपका छूटे नहीं। तो मिलेंगे नए लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।